तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं एक बहुत ही भयानक मूवी को जिसका नाम है breeder 2020। और ये मूवी ढेर सारे देशों में बैन है क्योंकि इस मूवी के अंदर ऐसे ऐसे सीन्स हैं जो कि आपकी रूह को झिंझोड़ देंगे। इस मूवी के डायरेक्टर हैं जेंस डेल और इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है 5.2 स्टार्स आउट ऑफ 10। ये मूवी मेरे यूजुअल कंटेंट से थोड़ी सी डिफरेंट है और आशा करता हूं कि आप इस वीडियो को सपोर्ट करेंगे। और दोस्तों, ये जो मूवी है एक काइंड ऑफ एक्सपेरिमेंट है मेरे चैनल के लिए। अगर आपको पसंद आती है और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसी मूवीज भी कभी कभार कवर किया करूं तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर देना और नीचे comment लिख देना। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो मूवी की स्टार्टिंग होती है मिया लिंडबर्ग को दिखाते हुए, जो कि अपने हस्बैंड थॉमस लिंडबर्ग के साथ में रहती है। मिया और थॉमस के बीच में काफी प्यार था, लेकिन उनके बीच में थोड़े से डिफरेंसेस भी होते हैं। रात को मिया थॉमस के पास जाती है, बट वो वहां ना सोकर हॉल में आ जाती है, जहां पर थॉमस के कंप्यूटर स्क्रीन पर हमको हार्ट बीट रेटिंग्स दिखाई देती हैं। अब मिया को थॉमस के पीसी पर एक मेल आता हुआ दिखाई देता है, जो कि एक डॉक्टर इजाबेल रूबन की ओर से आया था, जहां किसी के ऊपर 14 के जैसा कोई कोड लिखा हुआ था। मिया उसको देखकर उसके बारे में कुछ खास समझ नहीं पाती। अब अगले दिन थॉमस अपने पीसी पर बैठकर इजाबेल रूबन का इंटरव्यू देख रहा होता है, जहां इजाबेल अपने एक्सपेरिमेंट्स और अपनी research के बारे में बताती है कि वो एक एजीआई research कर रही है जिससे इंसानों को डी एज किया जा सकता है और उनको उम्र के साथ होने वाले डिजीज और एज रिलेटेड प्रॉब्लम से बचाया जा सकता है। थॉमस रूबन को कॉल करता है और उसकी research के बारे में बात करता है जो किसी फैक्ट्री में होती थी। अब यहाँ पर असल बात ये थी कि थॉमस और रूबन साथ में काम किया करते थे, लेकिन इस बारे में मिया को कुछ भी पता नहीं था। खैर, इसके असली पत्ते अभी थोड़ी देर में खुलने वाले हैं। रूबन थॉमस से घर आकर बात करने का बोलती है और वो उसके घर आ जाती है और घर के बाहर रूबन को मिया और उसकी नेबर नीका मिलती है, जिससे रूबन थोड़ी बात करती है और उसके एक हेयर को चुपके से तोड़कर रख लेती है। अब घर पर रूबन और थॉमस आपस में बात करते हैं, जहां पर वो research के बारे में ही बात कर रहे थे, जिसमें से एक research मिया के लिए भी थी। अब रूबन मिया से बात करके घर चली जाती है। रात को मिया एक मीटिंग में जा रही होती है और वो रूबन से बात करती है, जहां पर थॉमस और वो इंटीमेट होने लगते हैं, बट थॉमस वहां पर इंटीमेट नहीं हो पाता। मिया इससे बहुत ही ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाती है और घर से बाहर निकल जाती है और वो अस्तबल में जाकर मैस्टरबेट करने लगती है। अब रात को मिया की नेबर नीका अपने घर के पास कचरा फेंकने आई होती है, लेकिन तभी उसको कोई पीछे से आकर बेहोश कर देता है और कार में किडनैप कर कर ले जाता है। किडनैप करने वाले दो आदमी थे जो कि उसको किसी जगह पर ले जाते हैं और उसके हाथ पर आयरन सील को गर्म करके उस पर सील लगा देते हैं। और ये सील बिल्कुल स्टार्टिंग के सीन वाली है जो हमको दिखाई गई थी, यानी कि वो 14K वाली। अब वो दोनों आदमी उसको कहीं पर ले जाते हैं, बट वो खुद को समहाउ कार से बाहर निकाल लेती है और वहां से भाग जाती है।
अगली सुबह हम रूबन को उसके क्लाइंट के पास देखते हैं जो खुद को डीएच करने आया था और रूबन उसका ब्लड सैंपल और सीमन टेस्ट लेने के लिए बोलती है। अब घर पर थॉमस और मिया आपस में बात करते हुए हंसी मजाक कर रहे थे और थॉमस मिया को बताता है कि रूबन की research सक्सेसफुल हो सकती है, एज खुद रीगन की एज साठ साल की है, जिसे सुनकर मिया को यकीन नहीं होता। अब तभी वहां पर उनकी नेबर नीका आती है जो कि उनसे हेल्प मांगती है, जिसके हाथ पर थॉमस उस सील को देख लेता है और अंदर जाकर किसी को कॉल करता है। थॉमस अब मिया से बोलता है कि वो नीका को हॉस्पिटल ले जाएगा और मिया उसको वहां से भेज देती है। लेकिन अब यहाँ पर कार को चलते चलते काफी देर हो जाती है और थॉमस नीका को हॉस्पिटल लेकर नहीं जाता, बल्कि उसको एक फैसिलिटी में लेकर जाता है जहां पर नीका को किडनैप करने वाले लोग नीका को पकड़ कर ले जाते हैं और थॉमस उनको रोक नहीं पाता। घर पर मिया थॉमस की लोकेशन चेक करती है जो कि उसी फैसिलिटी के आसपास थी, बट थॉमस मिया को मैसेज कर कर ये बोलता है कि वो हॉस्पिटल के अंदर है और नीका को एडमिट कर लिया गया है। मिया को थॉमस का झूठ थोड़ा अजीब लगता है और वो कार से उस लोकेशन पर जाने लगती है। यहाँ फैसिलिटी के अंदर थॉमस रूबेन से मिलता है जो यहाँ पर उसको ये बोलती है कि उसकी research उन दोनों के काम आएगी और मिया के लिए भी प्रॉफिटेबल होगा, जिस पर थॉमस ये बोलता है कि उसको ऐसा नहीं करना चाहिए और रूबन को मिया से दूर रहना चाहिए। थॉमस अब यहाँ से जाने लगता है और रूबन उसको चिल्लाकर ये बोलती है कि उसको research खराब नहीं करनी चाहिए। थॉमस यहाँ से चला जाता है और उसके जाने के बाद ही मिया वहां पर आ जाती है, जिसको रूबन अपने कैमरा से देख रही होती है। मिया अब उस फैसिलिटी के अंदर जाकर सब जगह देखने लगती है और अचानक फ्लोर टूटने से वो बेसमेंट के अंदर गिर जाती है। बेसमेंट में मिया का फोन खराब हो जाता है और वो आगे जाकर चेक करती है, जहां पर उसको एक लेडी एक बेड से बंधी हुई मिलती है जिसको एक आदमी टॉर्चर कर रहा था। मिया ये देखकर डर जाती है और वापस जाने लगती है और तभी रूबन का एक आदमी डॉग मिया को पकड़ लेता है। अब डॉग मिया को एक रूम के अंदर बंद कर देता है और फिर एक रूम में से कुछ सैंपल लेने आता है और इस रूम में हम बहुत सारी लड़कियों के ब्लड वाले कपड़ों को भी देख सकते हैं जिनको एज अ फ्रेम लगाया हुआ था। अब डॉग मिया के पास में आ जाता है और उसको कपड़े निकालने के लिए बोलता है। अब मिया के पास में कोई और ऑप्शन नहीं था तो वो कपड़े निकाल देती है और उसको research सब्जेक्ट वाले कपड़े पहनाए जाते हैं। डोर ओपन होने से मिया भागने की कोशिश करती है बट डॉग उसको फिर से पकड़ लेता है और अब वो उसके ऊपर वही गर्म सील लगा देता है जिससे मिया दर्द में तड़पने लगती है। अब डॉग मिया से बोलता है कि वो उसका दर्द ठीक कर सकता है और वो मिया के ऊपर पी करना स्टार्ट कर देता है, जिससे कि मिया को काफी तकलीफ होती है। It's just like किसी को मार पीट कर उसके घावों पर नमक लगा दिया जाए। अब वो घर पर आता है और वो मिया की लोकेशन देखता है, जिससे वो समझ जाता है कि मिया वहीं पर गई है और थॉमस भी वहीं जाता है। थॉमस अब फैसिलिटी के अंदर जाकर डॉग से उसी रूम के बाहर मिलता है और उससे ये बोलता है कि मिया उन लड़कियों की तरह कोई सब्जेक्ट नहीं है तो वो उसको छोड़ दे, बट डॉग उसको अंदर जाने नहीं देता क्योंकि इस फैसिलिटी की जो इंचार्ज होती है वो रूबन थी। रूबन अपने कैमरा स्क्रीन में ये सब देख रही होती है और वो थॉमस को मिया से मिलने देती है। थॉमस अब उस रूम के अंदर जाता है जहां पर मिया उसको देखकर फूट फूट कर रोने लगती है और उससे ये बोलती है कि थॉमस ने ये सब गलत किया है।
और वो थॉमस से दूर रहना चाहती है। थॉमस उसको समझाते हुए ये बोलता है कि मिया यहाँ से भागने की कोशिश ना करे, क्योंकि वो ऐसा नहीं कर पाएगी और ये लोग बहुत ही खतरनाक हैं। अब थॉमस रूबन के पास जाकर उससे ये बोलता है कि वो मिया को छोड़ दे, जिस पर रूबन ये बोलती है कि वो ऐसा नहीं करेगी। बट थॉमस को यहाँ पर रुकना पड़ेगा और जब तक वो यहाँ रुकेगा तब तक मिया को कुछ भी नहीं किया जाएगा। अब मिया अपने सेल में अपने घाव को ठीक करने की कोशिश करती है और रूम में यहाँ पर वो देखती है जहाँ पर उसको ब्लड और टूटे हुए नेल्स मिलते हैं, जिससे वो डर जाती है। सेल के बाहर अब नीका भागते हुए आती है जो कि अपने सेल से भाग आई थी और वहाँ दूसरा आदमी पिग आकर उसको जान से मार देता है, जिससे मिया सहम जाती है। डॉग आकर पिग से बोलता है कि उसको नीका को मारना नहीं चाहिए था, क्योंकि इससे रूबन काफी गुस्सा करेगी और पिग खुद ही लाश को ठिकाने लगा दे और पिग नीका की बॉडी को एक कंटेनर में फेंक देता है। कुछ ही देर के बाद में रूबन से मिलने उसका क्लाइंट आता है जो उसकी रिसर्च के लिए रेडी हो गया था और रूबन उसको 50% अमाउंट बढ़ाने का बोलती है, एज अब उसके रिजल्ट्स ज्यादा अच्छे हो गए थे। बेसिकली वो यहाँ पर लोगों को जवान कर रही थी। दूसरी ओर थॉमस मिया के पास जाता है और उससे बात करता है। थॉमस बताता है कि उसने एक लड़की की जान ली थी जिसका नाम एली था और फिर रूबन ने उसको जेल जाने से बचाया और तभी से उस फेवर को लौटाने के लिए यहाँ पर वो रूबन की मदद करता है। तो बेसिकली यहाँ पर रूबन के पास में खुद का कोई भी पैसा नहीं है और इस फैसिलिटी के अंदर जो कुछ भी होता है और जो कोई पैसा लगता है वो थॉमस लगाता है, क्योंकि वो एक बहुत ही अमीर इंसान है। मिया को ये सुनकर शौक लगता है और वो इससे अपसेट भी हो जाती है। कुछ देर के बाद में थॉमस को रूबन अपनी रिसर्च लैब में ले जाती है, जहां पर वो थॉमस को अपने न्यू बायो बैग्स दिखाती है, जिसमें न्यू डीएनए थे जो वुमेन एग से बने हुए थे। अब यहाँ पर एक और चीज होती है कि थॉमस यहाँ पर रूबन से ये पूछता है कि अगर ये स्टडी इतनी अच्छी है और इससे अगर एज को कम किया जा सकता है तो वो इसका इस्तेमाल खुद पर क्यों नहीं करती। तो यहाँ पर रूबन ये बोलती है कि अनफॉर्चुनेटली अभी तक उससे मिलता जुलता डीएनए उसको नहीं मिला है। यहाँ पर थॉमस रूबन से एक बात और पूछता है कि अगर उसको उसका मैचिंग डीएनए नहीं मिला तो वो क्या करेगी। तो यहाँ पर रूबन का काफी शॉकिंग आंसर था कि वो तब तक लड़कियों को इसी तरह किडनैप करेगी और उनको मारती रहेगी। और आपको याद होगा कि स्टार्टिंग में रूबन ने नीका का एक बाल लिया था, तो वहां पर वो उसका डीएनए चेक करना चाहती थी कि वो उससे मैच करता है या फिर नहीं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो मैच नहीं करा था। तो यहाँ पर रैंडमली किसी की भी एज को ऐसे कम नहीं किया जा सकता, जब तक पेशेंट का और यहाँ पर दूसरे आदमी का डीएनए मैच नहीं करेगा तब तक ये काम नहीं करेगा। खैर अभी काफी सारी ग्रोस चीजें आने वाली हैं जो कि काफी खतरनाक हैं। अब रूबन ये बोलती है कि उसकी रिसर्च बस पूरी होने वाली है और अब उसकी कैद की हुई औरतों को डॉग और पिग ठिकाने लगा देंगे और साथ ही थॉमस को रूबन की हेल्प करनी होगी उस डीएनए को सब जगह बेचने में, क्योंकि वो सबसे ज्यादा रिचेस्ट पर्सन था। थॉमस यहाँ पर रूबन से पूछता है कि मिया का क्या होगा, तो वहां पर वो ये बोलती है कि थॉमस को ही मिया को ठिकाने लगाना होगा।
अब थॉमस मिया को रूबन के पास में लाता है जहां पर डॉग और पिग भी थे, और थॉमस रूबन से बोलता है कि उसको मिया को ठिकाने लगाना पड़ेगा एज मिया को काफी कुछ पता है। रूबन इस चीज पर एग्री हो जाती है और डॉग मिया को मारने रेडी होता है, जिस पर थॉमस उसको रोक देता है और उससे बोलता है कि वही मिया को मार देगा और वही ऐसा करना चाहता है। थॉमस अब वहां से एक नाइफ लेकर बाहर आता है और मिया के साथ भागने लगता है। उन दोनों को भागने से डॉग और पिग रोक लेते हैं और पिग थॉमस को मारने लगता है और थॉमस मिया को बाहर भेज देता है। थॉमस को पिग पीट पीट कर बेहोश कर देता है और मिया को यहाँ पर डॉग पकड़ लेता है। रूबन अपनी लैब में काम कर रही होती है, तभी उसके पास में पिग आता है और बोलता है कि रूबन से मैच न्यू डीएनए मिल गया है और वो डीएनए किसी और का नहीं बल्कि मिया का है। अब यहाँ पर डॉग ने मिया को बांध रखा था और मिया उससे बचने के लिए उसको बातों में उलझाती है, बट डॉग उसको बोलता है कि वो मिया की बॉडी को धीरे धीरे काट डालेगा और तभी वहां पर पिग आकर बोलता है कि मिया को रूबन ने बुलाया है। अब मिया को बांधकर रूबन उसके फर्टिलाइजेशन एग के अंदर कुछ सर्जरी करती है, जिससे मिया को काफी तकलीफ होती है और पेन होता है, बट वो कुछ भी नहीं कर सकती थी। सर्जरी के बाद में डॉग मिया को बेसमेंट के एक केज में डाल देता है जहां पर बहुत सारी लड़कियां कैद थी और डॉग मिया को भी एक केज में डाल देता है। ये सारी वही लड़कियां हैं जिनके ऊपर एक्सपेरिमेंट्स किए गए थे और इन सभी लड़कियों का डीएनए किसी न किसी पेशेंट से मैच किया था। इन सभी लड़कियों की बॉडी पर वही गरम गरम मार्क था, यानी कि वो 14K वाला। इनको एज एन सब्जेक्ट और एक्सपेरिमेंट की तरह रखा गया था। डॉग मिया से बोलता है कि वो किसी से भी बात ना करे, चुप रहे और बात माने, क्योंकि उसके लिए यही बेस्ट होगा। डॉग के जाने के बाद में कुछ लड़कियां मिया से बात करने लगती हैं, जहां पर शॉकिंगली एली जिंदा थी। जी हाँ, थॉमस ने यहाँ पर बताया था कि एली मारी गई थी, लेकिन एली यहाँ पर अभी भी जिंदा है। मिया उसको बोलती है कि थॉमस को ऐसा लगता है कि एली मारी गई है। एली ये बोलती है कि उसको रूबन ने सब करने को कहा था। एली यहाँ पर एक शॉकिंग बात रिवील करती है कि रूबन ने ही उससे थॉमस को मिलवाया था और यहाँ पर अपनी फैसिलिटी बनाने के लिए और थॉमस का पैसा इस्तेमाल करने के लिए उसने एली को इस्तेमाल किया और थॉमस को यहाँ पर उसके मर्डर में फ्रेम कर दिया। बेसिकली यहाँ पर थॉमस और एली का अफेयर चल रहा था और वो टू मंथ्स प्रेग्नेंट भी थी जब रूबन उसको फंसाकर यहाँ पर ले आई। यहाँ पर एक लड़की हेलेना दर्द में करा रही थी और डॉग उसकी आवाज सुनकर नीचे आता है। डॉग यहाँ पर हेलेना के दांत को उखाड़ देता है और उसके मुंह को स्टेपल कर देता है। जी हाँ, काफी दर्दनाक सीन है। ये देखकर एली डॉग पर गुस्सा करती है और डॉग अब एली को जाकर बांध देता है और उसको बेल्ट से पीटने लगता है। पीटते पीटते एली का वाटर ब्रोक हो जाता है क्योंकि वो प्रेग्नेंट थी और डॉग तभी रूबन को बुला लेता है। रूबन अब यहाँ पर एली की डिलीवरी करवाती है और एली एक बच्चे को जन्म देती है। बच्चे के पैदा होते ही रूबन उस बच्चे को लेकर चली जाती है और एली को उसी हालत में छोड़ देती है और एली अपने बच्चे के लिए रूबन के सामने भीख मांगती रहती है। ऊपर थॉमस को भी होश आ जाता है और बेसमेंट में डॉग सबको खाना देने आता है और वो मिया को पीटने लगता है। मिया डॉग से बचने की कोशिश करती है और डॉग के ही नाइफ से उसको स्टैब कर देती है।
डॉग खुद को संभालते हुए मिया को चोक करने लगता है, बट तभी एली डॉग का नाइफ निकालकर उसको स्टैब कर देती है और अब सारी लड़कियां बेसमेंट से आजाद होकर भाग जाती हैं। अब लड़कियां ऊपर एक कंटेनर के पास में जाती हैं जिसके अंदर देखने पर उनको ढेर सारे न्यूबॉर्न्स की डेड बॉडी मिलती है, जिससे वो लोग बहुत ही ज्यादा सहम जाती हैं। यानी कि इस डीएनए research के चक्कर में रूबन न्यूबॉर्न्स को भी मार रही थी, मतलब कि इस औरत के अंदर दिल बिल्कुल नहीं है। अब यहाँ पर थॉमस आता है जो कि केज की कीज को उठा लेता है और बाकी की लड़कियों को फ्री करने लगता है। इधर सारी लड़कियां लैब में आ जाती हैं जहां पर उनको रूबन मिलती है जो कि एली के बच्चे को मारने ही वाली थी, बट वो लड़कियों को देखकर डर जाती है और वहां से भागने लगती है। यहाँ पर पिग उन लड़कियों को रोकता है, बट वो लड़कियां उसको एक चेन से चोक करके मार देती हैं। एली को अपना बच्चा मिल जाता है जिसको देखकर वो बहुत खुश होती है। अब मिया दूसरे रूम में जाती है जहां पर डॉग भी आ जाता है और मिया उससे छुप जाती है। इस रूम में थॉमस भी आ जाता है और डॉग थॉमस को मारने लगता है। थॉमस डॉग से बचने की कोशिश करता है और मिया वहां पर आकर उसको बचाती है और वो डॉग को इलेक्ट्रिक शॉक देने लगती है। मिया थॉमस को संभालती है और तभी बाहर सारी लड़कियां रूबन को पकड़ लेती हैं और अब वो सभी लड़कियां डॉग को वहां पर ले आती हैं और उसको भी बांध देती हैं। मिया भी वहां पर आ गई थी और अब एक लड़की डॉग के ऊपर पी करने लगती है जिसे देखकर सारी लड़कियां बहुत खुश होती हैं और अब सभी लड़कियां डॉग को पीटने लगती हैं जिससे डॉग की वहीं पर डेथ हो जाती है। अब वो सभी लड़कियां रूबन को कुछ कर पाती इससे पहले ही हेलिना रूबन को आजाद कर देती है। यहाँ पर क्लियरली हेलिना मेंटली सिक हो गई थी और रूबन एक स्क्रू ड्राइवर से खुद को बचाने की कोशिश करती है। रूबन अब जानती थी कि वो नहीं बच सकती तो वो खुद को ही स्टैब कर लेती है और मारी जाती है। कुछ ही देर के बाद में फैसिलिटी पर पुलिस और एम्बुलेंस आ जाती है और सभी लड़कियों को हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है। मूवी के आखिरी सीन में हम मिया और थॉमस को देखते हैं जहां पर वो लोग अब पेरेंट्स थे और बहुत खुश थे। साथ ही मिया के वॉइस ओवर में हम ये सुन पाते हैं कि उसने थॉमस को बचाया है और उसके खिलाफ कोई भी गवाही नहीं दी है क्योंकि वो उसको बहुत प्यार करती है। और बूम, ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी ब्रीडर मूवी की कहानी। मूवी देखने में काफी खतरनाक है और काफी ज्यादा दिल दहला देने वाले सीन्स हैं। तो अगर आपको इस टाइप की थ्रिलर मूवीज पसंद है तो आप जाकर जरूर देखना। बेसिकली यहाँ पर दिखाया गया है कि यहाँ पर किस तरह से एक्सपेरिमेंट्स ह्यूमंस पर किए जाते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर इस तरह की और थ्रिलर मूवीज को भी देखना चाहते हैं तो comment सेक्शन में जरूर बता देना और इस वीडियो को एक लाइक कर देना ताकि मैं समझ जाऊं कि आपको इस तरह की मूवीज भी पसंद हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।